नमस्कार मंजूला प्रसिक्षन आठ क्लासेस में आप सभी का स्वागत है अपने यूटूब चैनल के सभी दर्शकों का स्वागत करते हैं आज क्लास में बंदनवार बनाना बताएंगे इसके लिए सामागरी लेस, डोरी, फूल, आर्टिफिस्यल फूल, नायलोन धागे, लेस, मीरर, पुराना कपड़ा, ग्लू यह सब लगेगा तो चलिए जितना बड़ा आपका दर्वाज़ो हो उसके अंस्वार नाप ले करके लेस को काट लिजिये मैं बंदरवार बना दी हूँ, देड़ मिटर नाप लिजिये पहले लेस का, उस पे फिर और लेस, मोती, साटन रिबन से उसको सजा करके बनाएंगे यह पुला देड़ मिटर है लेस की लंबाई, हाँ, चलिए उसको लंबा कीजिये और कहाँ पे लगाना है, पहले टेप से नाप ले करके निसान लगाईए यह सब सामागरी है, फेवी को लगेगा, आप चाहें तो खरीद सकते हैं, या फिर जो आपके पास बचा हुआ घर में हैं, उन सब भी सामागरी से भी बंदनवार बना सकते हैं और इसे कभी भी अपने पुजा घर में या अपने दर्वाजे में लगा सकते हैं, चलिए इसको नाप ले करके पेंट से निसान लगाईए मैं यह नाप लेनी है, यहाँ पर यह सेंटर है, यहाँ पर निसान लगाईए हाँ, तीस इंच पे ना, तीस इंच पे निसान लगाईए है हाँ, अब हैलो मैम, हम इस पट्टी पे घ्लू लगा रहे हैं हाँ, यह आपका बंदनवार है, हाँ मैम ही मेरा बंदनवार है क्या लगा रहे हैं उस पे? हम इसमें गम लगा रहे हैं, आप फेवी कोई को इस अभी गम यूज कर सकते हैं हाँ उसके बाद हम यह ऐसे चंकिली डालेंगे इसमें चोटे-चोटे यह हमने डाल दो हाँ उसको हाँ, उसको सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा आपका बंदनवार कंप्लीट हो गया है क्या? मैं मेरा बंदनवार तयार हो चुक है पूरा बहुत की कापी अच्छा लग रहा है तो दोस्तो आप लो मैडम के चैनल को सब्स्राइब के लिए, लाइक कीजे, पॉलो कीजे और खुब सारे कमेंट्स कीजे धन्यवाद देखिए बहुत प्यारा बहुत सुन्दर बच्ची बनाई है बंदनवार को, कितने मीटर का बनाई है मैम यह देड मीटर का है अच्छा बड़े दर्वाजे के लिए है हाँ, देखिए बहुत सुन्दर बनाई है इसको कम्प्लीट पूरा हो गया है Yes, मैं, मैं कम देख शचिते हैं Thank you